अस्सलामुअलैकुम। आज मैं बनाने जा रही हूँ मूंग की दाल, आलू और Andey का चाकना। इसी के साथ मैंने बनाया है बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार, नर्म और मुलायम रोटी। चलिए बिस्मिल्लाह कहते हुए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है दो कप भरकर आशीर्वाद का आटा। इसी के अंदर शामिल करेंगे थोड़ा सा नमक, पाव चम्मच जितना नमक। नमक को आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसी के अंदर शामिल कर रही हूँ दो टीस्पून जितना तेल। तेल को भी आटे के अंदर अच्छे से मिक्स करते हुए शामिल कर लेंगे। इस तरीके से सारे आटे में तेल को अच्छे से मिक्स कर लें। और इस, इसी के अंदर शामिल कर रही हूँ मैं गरम पानी। नीम गरम नहीं, थोड़ा सा ज़्यादा ही गरम रहता है पानी, तो गरम पानी इसके अंदर डालेंगे क्योंकि पानी बहुत ज़्यादा गर्म है, इसलिए मैंने स्पैचुला का इस्तेमाल किया हुआ है आटे को मिक्स करने के लिए। तो इस तरीके से पानी डालकर हमें अच्छे से मिक्स करना होगा। इस Narm Roti की बहुत ही ज़्यादा फरमाइश आ रही थी हमारे एक व्यूवर से, तो ये ख़ास रेसिपी उनके लिए मैंने बनाया है। और अभी हमें एक सख्त डो बनाकर तैयार कर लेना है। इस तरीके से एक सख्त डो बनाएंगे। देखिए अच्छे से सख्त डो बनाकर इसे रेस्ट करने के लिए किनारे पर रख देंगे। और दूसरी तरफ मैंने यहाँ पर लिया है एक पैन, उसी के अंदर शामिल कर रही हूँ चार टीस्पून जितना तेल और एक मीडियम साइज़ की प्याज इसके अंदर शामिल करेंगे और इसे अच्छे से थोड़ा सा ब्राउन होने तक हमें भूनना होगा। और यहाँ पर प्याज हमारी ब्राउन हो चुकी है, इसी के अंदर शामिल कर रही हूँ एक टीस्पून अदरक का पेस्ट और एक ही टीस्पून हम इसके अंदर लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे और थोड़ा सा हरा धनिया इसके अंदर डाल रही हूँ। सभी चीज़ों को मिक्स करते हुए हमें अच्छे से भूनना होगा। इसकी अच्छे से कच्ची स्मेल निकल जाए तब तक हमें इसे अच्छे से भूनना होगा। अब आती है बारी सूखे मसालों की। पाव चम्मच हल्दी, एक चाय की चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो चाय की चम्मच हम इसके अंदर धनिया पाउडर डालेंगे और पाव चाय की चम्मच से भी थोड़ा कम गरम मसाला इसके अंदर डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए हमें भूनना होगा क्योंकि मसाले नीचे से चिपक रहे हैं। इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालेंगे, दो टेबलस्पून जितना, और मसालों को अच्छे से भून लेंगे। इस तरीके से मसाले अच्छे से भुन जाए तो हम इसके अंदर शामिल करेंगे दो बड़े साइज़ के क्यूब्स में कटे हुए आलू और आलू को भी हमें मसालों के साथ मिलाते हुए अच्छे से भूनना होगा। और अब मैं इसके अंदर शामिल कर रही हूँ दो टीस्पून जितना ताज़ा पिसा हुआ नारियल। नारियल कम्प्लीटली ऑप्शनल है, आपको पसंद ना हो तो आप स्किप कर सकते हैं।
और यहाँ पर मुझे मसाला थोड़ा रूखा लग रहा है और मसाला थोड़ा नीचे से चिपक रहा है तो थोड़ा पानी इसके अंदर डालूँगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ नमक हस्ब ज़ायका। अब यहाँ पर देखिए मैंने पाव कप जितना मूंग की दाल लिया हुआ था, इसे मैंने अच्छे से धो लिया है और पंद्रह मिनट के लिए मैंने इसे भीगने के लिए भी रखा था। तो ये भीगी हुई मूंग की दाल है। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए हमें पकाना होगा। तो मूंग की दाल को हमने मसालों के साथ मिलाकर अच्छे से भून लिया है। अब आती है बारी इसके अंदर पानी ऐड करने की। तो इसके अंदर एग्जैक्टली एक कप जितना पानी जाएगा। और यहाँ पर एक छोटा सा वीडियो मिस हो चुका है। दो Andey मैंने इसके अंदर फोड़ कर डाले हैं। जब चाकना अच्छे से पकने लगा तभी मैंने इन अंडों को डाला था। अभी कुकर की लिड को बंद करेंगे और सिर्फ दो विजल्स लेना है हमें। आप चाहे तो इसे खुला रखकर भी आराम से गला सकते हैं। और जब तक दो विजल्स आते हैं हम बना लेते हैं पेड़े। ये देखिए इस तरीके से एक मरतबा अच्छे से इसको गूंद लेंगे। आप चाहे तो तेल भी डालकर अच्छे से गूंद सकते हैं और जितनी मर्ज़ी आपकी हो उतना पेड़ा आप ले लें। इस तरीके से मैंने तोड़ लिया है और सारे पेड़े बना रही हूँ। इस तरीके से बनाकर हमें तैयार करना होगा। और एक पेड़े मैंने ले लिया है, थोड़ा सा आटा डस्ट कर रही हूँ और इसे एक अच्छा सा राउंड शेप दे देंगे। यहाँ पर मैं घी का इस्तेमाल कर रही हूँ। एक टीस्पून जितना घी मैंने डाला है और ऊपर से सूखा आटा डस्ट कर रही हूँ और इसे इस तरीके से फोल्ड कर रही हूँ। तो ये मैंने एक पेड़ा बना लिया है और दूसरे पेड़े का भी एक रोटी बना रही हूँ। तो इस तरीके से रोटी बेल लें। फिर से एक चम्मच घी इसके अंदर शामिल करें। घी या तेल आपकी मर्ज़ी, कुछ भी लगा सकते हैं। और उसी के पर मैं सूखा आटा डस्ट करूँगी और एक नाइफ़ की मदद से इसे हम कट कर लेंगे इस तरीके से और इस तरीके से फोल्ड करते जाएंगे। ट्रायंगल शेप में हमें इसे अच्छे से फोल्ड करना होगा। इससे ये होता है कि इसकी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार जो लेयर्स की रोटी है वो बन जाती है। इस तरीके से बीच में से खोल दें और इस तरीके से टैप कर लें। ये देखिए इस तरीके से पेड़े बनाकर आप तैयार भी कर सकते हैं। तो पेड़े हमारे बन चुके हैं, दो विजल्स आ चुके हैं कुकर में। अब कुकर को खोल रही हूँ और माशाल्लाह देखिए कुकर ठंडा होने के बाद ही मैं हमेशा खोलती हूँ। तो Aloo बेहतरीन तरीके से गले हुए हैं और अंडा भी अच्छे से गला हुआ है। और ये जो किनारे में मूंग की दाल और Aloo हैं सारे अच्छे से गले हुए हैं। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार चकना बनकर निकलता है और बहुत ही ज़्यादा हेल्थी और डिलीशियस बनता है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। और यहाँ पर हमारे पेड़े को मैं इस तरीके से गोल बेल रही हूँ।
इस तरीके से नरम हाथों से, हल्के हाथों से आपको इसे बेलना होगा। और तवा हमारा गर्म है। गरम तवे पर ही रोटी हमें डालनी होगी, तभी हमारी रोटी बेहतरीन तरीके से बनकर निकलती है। और इसे अलट पलट करते हुए ही हमें पकाना है। अगर आप इसे एक मिनट से ज़्यादा तवे पर छोड़ देंगे तो ये जल जाएगी और नरम नहीं बनेगी। और यहाँ पर देखिए, हमारी रोटी बनकर तैयार है। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट रोटी बनती है। आप इस तरीके को अपना सकते हैं। ये देखिए, बिल्कुल मैं ज़ोर नहीं डाल रही हूँ और रोटी बेहतरीन तरीके से टूट रही है। बहुत ही ज़्यादा नरम और मुलायम रोटी बनती है, मज़ेदार रोटी बनती है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। और आजकल वेजिटेबल्स बहुत ज़्यादा महँगे हो चुके हैं तो मैं समझती हूँ कि इस सीज़न के लिए ये रेसिपी the best है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, पसंद आती हो तो मेरे रेसिपी को लाइक कर दें, अपने दोस्त अहबाब के साथ ज़रूर शेयर कर दें और अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब कर दें और मुझे आगे बढ़ने में मदद करें। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। फिर मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।